नमस्कार दोस्तों, the smart investor channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं कि हम अपने आईपीओ में अलॉटमेंट के चांसेस को कैसे बढ़ा सकते हैं। तो हम देखते रहते हैं कि हम कई बार आईपीओ अप्लाई करते हैं लेकिन हमें फिर भी उसका अलॉटमेंट नहीं मिलता। तो, तो ऐसी क्या मिस्टेक्स हैं जो हम करते हैं और उनको अवॉइड करके हम अपने आईपीओ के अलॉटमेंट के चांसेस को बढ़ा सकते हैं। नॉर्मली पाँच से छः चीज़ें हैं जो नॉर्मली सभी गलती करते हैं जिसकी वजह से उन्हें आईपीओ का अलॉटमेंट नहीं मिलता। तो अगर हम सबसे पहले बात करें तो वो है हमारा डीमैट अकाउंट। तो मान लीजिए अगर आपका अकाउंट ज़ेरोधा में है, ग्रो में भी है और एंजल वन में भी है और फाइव पैसा में भी खुले हुए हैं, लेकिन सब डीमैट अकाउंट जो आपके खुले हुए हैं उन पर पैन कार्ड नंबर एक ही रजिस्टर्ड है। तो उस केस में अगर आप चारों ब्रोकर के अकाउंट से आईपीओ अप्लाई करते हैं तो आपको एक भी अलॉटमेंट उसमें नहीं मिलेगा। तो उस केस में आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाता है। लेकिन आईपीओ अप्लाई तो हो जाएगा चारों से, लेकिन जो अलॉटमेंट आएगा उसमें नॉन अलॉटमेंट का आपको मैसेज आ जाएगा, उस केस में आपको अलॉटमेंट नहीं मिलेगा। तो अगर आपको आईपीओ अप्लाई करना है तो एक पैन कार्ड पे एक ही डीमैट अकाउंट से आप अप्लाई कीजिए, जिससे आपके मिलने के चांसेस उस केस में ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और इसके बाद अगर हम दूसरी बात करें तो वो है पेमेंट कंफर्मेशन। पेमेंट कंफर्मेशन में ये है कि मान लीजिए मैंने अपने डीमैट अकाउंट से अप्लाई किया, लेकिन मेरे डीमैट अकाउंट में मेरा बैंक कार्ड जो रजिस्टर्ड है मैंने उसके यूपीआई आईडी ना डाल के किसी अदर बैंक की या फिर अपने फैमिली रिलेटिव्स की उसमें यूपीआई आईडी डाल दी। उस केस में भी आपकी पेमेंट तो ब्लॉक हो जाएगी, लेकिन जब अलॉटमेंट की बारी आएगी तो उस केस में आपको अलॉटमेंट नहीं मिलेगा। तो आपको यूपीआई आईडी भी वही यूज़ करनी है जो बैंक अकाउंट आपके डीमैट अकाउंट में लिंक है, सेम बैंक की, और उसके साथ ही आपके जो बैंक अकाउंट है उसमें आपका पैन कार्ड लिंक होना चाहिए। इस केस में भी आपको अलॉटमेंट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तीसरा है हमारा मल्टीपल डीमैट अकाउंट। मतलब कि हम आईपीओ अप्लाई कर रहे हैं तो हम एक डीमैट अकाउंट से अप्लाई ना करके अपने फैमिली में जितने भी डीमैट अकाउंट हैं हम सभी के डीमैट अकाउंट से एक एक लोट उनसे अप्लाई करें। जितने हमारे नंबर ऑफ डीमैट अकाउंट ज़्यादा होंगे उतना हमारा अलॉटमेंट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके बाद अगला जो पॉइंट है वो है कि हमें आईपीओ किस टाइम अप्लाई करना चाहिए और कब तक उसकी पेमेंट को कंफर्मेशन कर देना चाहिए। तो मेनली हमारा आईपीओ तीन दिन खुला रहता है और आईपीओ जो अप्लाई करने की टाइमिंग्स रहती है वो सुबह साढ़े दस बजे से शाम के साढ़े चार बजे तक की रहती है। फिर बारी आती है कि पेमेंट हमें कब तक कंफर्मेशन कर देनी चाहिए। तो मान लीजिए अभी आपने आईपीओ अप्लाई कर दिया फर्स्ट डे के ही दिन, तो, तो पेमेंट का जो कंफर्मेशन लिंक है वो मेनली दो से तीन घंटे बाद आ ही जाता है। तो उसको आपको कब अप्रूव करना चाहिए, या तो आप साथ के साथ उसको अप्रूव कर सकते हैं या फिर आपके पास मैक्सिमम जो टाइम रहता है वो ये रहता है कि तीसरे दिन जब आईपीओ क्लोज हो रहा है शाम के साढ़े चार तक, उससे पहले आपको अपनी पेमेंट के कंफर्मेशन करना पड़ेगा। अगर उसके बाद आप अपनी पेमेंट का कंफर्मेशन करते हैं, सम केसेज में आपकी पेमेंट कैंसिल हो जाती है और कुछ केसेज में ये भी होता है कि आपकी जो पैसा है वो उस केस में आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाती है और पैसा आपका ब्लॉक हो जाता है। लेकिन चांसेस ये रहते हैं कि आईपीओ अप्लाई करने का टाइम ही खत्म हो चुका है और उसके बाद आप पेमेंट कर रहे हो तो आपके अलॉटमेंट के चांसेज है वो, वो कम हो जाते हैं। और सबसे लास्ट पॉइंट ये है कि जब आईपीओ फुली सब्सक्राइब हो जाता है तो रिटेल इन्वेस्टर ये गलती हमेशा करता है कि हम ये करते हैं कि हम एक ही आईडी से पाँच या छः लोट या दस लोट उसमें अप्लाई कर देते हैं। तो इस केस में अगर आईपीओ फुली सब्सक्राइब हो जाता है तो मैक्सिमम चांसेस ये रहते हैं कि आपने भले ही एक डीमैट अकाउंट से पाँच या छः लोट या दस लोट जो भी लगाए हैं, आपको मिलने के जो चांसेस रहते हैं वो सिर्फ एक ही लोट के रहते हैं। तो उस केस में ये बेटर है कि जब भी आप आईपीओ अप्लाई करते हैं तो उस केस में आप आईपीओ का सब्सक्रिप्शन स्टेटस जरूर चेक करें। अगर वो फुली सब्सक्राइब हो चुका है तो आप एक डीमैट अकाउंट से एक ही लोट लगाएं और जो बचा हुआ पैसा है उसको मल्टीपल जो डीमैट अकाउंट आपके पास अवेलेबल है वहाँ से आप अपने लोट को अप्लाई कर सकते हैं। इस केस में भी आपके मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों ये थी पाँच से छः नॉर्मल चीज़ें जो मेनली हम रिटेल इन्वेस्टर आईपीओ अप्लाई करते टाइम गलतियां करते हैं, तो उस केस में हमें जो आईपीओ मिलने के चांसेस हैं वो कम हो जाते हैं। तो इन गलतियों को हम अवॉइड करके हमारे आईपीओ अलॉटमेंट के चांसेस बढ़ा सकते हैं। इसके बाद रही अलॉटमेंट मिलने की बातें, तो मेनली ये होता है कि आईपीओ एक लॉटरी जैसा सिस्टम है। हम कोई लॉटरी खरीदते हैं, फिर उसमें ये लकी नंबर जो विड्रॉ निकाला जाता है कि उसमें लॉटरी का नंबर आता है और जिसका भी नंबर आता है उसको लॉटरी वो लग जाती है। ये सेम केस आईपीओ पे भी अप्लाई होता है। रैंडमली सिस्टम जनरेटेड नंबर उठाए जाते हैं, उसको अलॉटमेंट मिलता है, उसका एप्लीकेशन नंबर वहाँ पे आ जाता है। जरूरी नहीं कि हम बीस लोट, तीस लोट, चालीस लोट हम अप्लाई कर रहे हैं और हमें वो सब लोट से ही वो आईपीओ का अलॉटमेंट मिल जाए। मैं भी मोस्टली आईपीओ अप्लाई करता हूँ, लेकिन ये है कि मेरे को भी अलॉटमेंट कई बार नहीं मिलता। तो जब नहीं मिलता तो मैं आईपीओ लगाना बंद नहीं करता हूँ, क्योंकि इसमें हमारा मेनली नुकसान क्या हो रहा है, हमारा जो पैसा है मेनली वो पाँच से छः दिन के लिए ब्लॉक रहता है और उसके बाद अगर हमें अलॉटमेंट नहीं मिलता तो हमारे जो पैसे हैं वो अनब्लॉक हो जाते हैं। तो इस केस में आपका नुकसान कुछ नहीं है। तो जब भी अगर आपके पास पैसा अवेलेबल है तो आप आईपीओ को अप्लाई कीजिए। तो हो सकता है कि आपको एक आईपीओ, दो आईपीओ, पाँच आईपीओ, दस आईपीओ में अलॉटमेंट ना मिले, लेकिन कभी ना कभी तो आपको अलॉटमेंट ज़रूर मिलेगा। तो आप कंटिन्यूसली अच्छे आईपीओ को अप्लाई करते रहें, हो सकता है कि आपको आने वाले टाइम में अच्छे आईपीओ मिलते रहें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।